नमस्कार विवेजम मैं हूँ अमीश देव करण आप देख रहे हैं वीकेंड का हमारा बेहत बेहत मेगा एडिशन क्योंकि यह मेगा एडिशन कोई समान्न मेगा एडिशन नहीं है क्योंकि दो धौर के चुनाब हो चुके हैं और मुद्दो का शोर जम कर है और आरो प्रत्यारो भी खुल कर लगाई जा रहे हैं यानि जैसे जैसे मौसम का तापमान यानि गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे चुनावी तापमान यानि टेंपरेचर भी नए-नए रिकॉर्ड बना रहा है और इस जबरदस चुनावी गर्मी के बीच देश के प्रधान मंत्री नरेंद बोदी ने नेटवर्क चुना है न्यूज एटीन जिसके साथ उन्होंने बेहत खास बेहत महतपूर साक्षातकार किया है अर्थात एक इंटिव्यू किया है जिसमें उन्होंने कॉंग्रेस के घोश्टा पत्र से लेकर विरासत स्टैक्स जैसे गंबीर मुद्दों पर हर सवाल के जवाब दिये हैं जो हर देशवासी के मन के सवाल है वो न्यूज एटीन के माध्यम से हमारे पत्रकारों ने संपत्ती जिन्दे का भी खेल खेला जा रहा हुआ कि मेरी मातां और भेहनों के जिन्दगी में सोना कि स्ट्रफ शो करने के लिए नहीं होता है इसके स्वाभिमान से जुड़ा हुआ है उसका मंगल शुत्र वोई सोने का अकीमत का मुद्दा नहीं है दूसरा चरण बीट गया है सभी तर अपनी जीत का दावा कर रहे है लेकिन अंतिम फैसला चार जून को होगा तो दूसरी और आरक्षन से लेकर मंगल सूत्र तक घमासान चीड़ा हुआ है लेकिन इस बीच बीएम मोदी ने न्यूज रेटीम को एक विशेश साक्षाद कार दिया है जिसमें 370 से लेकर संबत्ती के बढ़वारे जैसे मुद्दों पर खुल कर अपनी बात रखी है और विवक्ष को कट घरे में भी खड़ा किया है साम पिटोडा जीज ने जो है इन्हेरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमापुंजी है जब हम अपने लोग पूरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जेनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारतिय जनता पार्टी क्या करेगी हमारे मेनिफेस्टों में साफ हमने लिख करके लाएव है अब उन्हों है कही सघू पा छोड़ दिया तो मैं भी जनरा लेकर गूँगा ये सवाल आपके मन में कैसे आ जाता है भारतिय जनता पार्टी की विशारधारा साफ है जी हम तो आज की सबसे बड़ी इस समय की सबसे बड़ी खबर यही है कि देश के प्रधान मंतरी नरेंदर बोदी ने चुनाव के बीचों बीच मेगा इंटेव्यू दिया है कॉंग्रेस के चुनावी घोशना पत्र पर बड़ा हमला किया है हर सवाल का बेबाग जवाब दिया है जो सवाल देश वासियों के मन में है वो तमाम सवालों के जवाब प्रधान मंतरी नरेंदर बोदी ने दिया है तो पहली बार उनके शाक्षातकार का हम एक बड़ा अंच आपके सामने लेके आ रहे हैं जिसमें कॉंग्रेस की घोष्टा पत्र को लेकर जब सवाल पूचे गए तो क्या जवाब दिया प्रधान मंतिर नेंद मोदी ने? आपने जो है राजस्थान में एक रैली में एक कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक्ट टाक किया आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ट डिस्ट्रिब्यूट करना चाहते हैं ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है, किसके पास कितना पैसा है, किसके पास कितना सोना है, सिल्वर है, चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुस्पैठियों में बाट देना चाहते हैं क्या ये थ्रेट इतना रियल है क्या आपको ऐसा दिखता है कॉंग्रेस का जहां तक मैनिफेस्टो हैं कोई मुझे बताए सचनाओ के अंदर पॉलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टो ये कोई सोपिस के लिए होते हैं क्या सचमोच में तो मिया का काम है कि हरे कुल्टिकल पार्टिrukt पार्टि के मैनिफेस्टों की बारी की से जहांट परताल नकिये मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करे पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था मैं को आज कर नहीं रहा कि मुझे मैनिफेस्टो देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी चाह है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे तकि मुझे पता नहीं अब उनकी व्यस्त्रता कोछ और है मैनिफेस्टो में उनकी तरब से जो परोशा गया है उतनों गुड़ी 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 उशालते रहे फिर मुझे लगता भी तो एको सिस्टिम का मुझे सच्चा ही लेकर घ्याना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराईया है उसको कोई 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 कि निस्पक तरिए से आता है तो अच्छा है इस शर्चा की शुरुबात करते हैं को लगता है कि प्राइम मिनिस्टर इस भास को इस्टैबलिश करने का प्रयास कर रहे है कि अगर इंडिया आलाइंस की गर्मेंट आती है तो वो OBC का आरक्षन कम करेगी और उसमें मुसलमान को इंक्लूड करेगी जिसमें SCST सा बात है प्रिधान मंती ये बात डिरेक्टली कह रहे है वो ये कह रहे है कि बाबा साहिब अम्बेटकर की कॉंस्टिटूशन में गारेंटी थी SCST और OBC के लिए उसका कोटा कम किया जाए उसका कोटा अगर कोटा विदिन कोटा किया जाते तो उनको जाहिड की श्रिंक होग ऑविसली एक आपर लिमिट है सुप्रीम कोट की बिल्कुल और ये बात जो है क्योंकि ये कॉंग्रेस के मैनिफेस्टोस में पहले भी थी और क्योंकि there is a track record different Congress Governments का including in करनाटे का इसलिए प्रदान मंती बड़ी सामने आके सतीश के सिंग आप आपने कई चुनाब देखे हैं प्रदान मंती का ये एक बड़ा साक्षातकार है जो कल रात 9 बजे पूरे रूप से टेली कास्ट होगा लेकिन इसके आज हम कुछ मुख्य बिंदू जो की मेहतपूर्ण है उस पर आज हम चर्चा कर रहे हैं कि आपको लगता है प्राइम मिनिस्टर जिस टोनें टेन्योर के साथ बोल रहे थे खासता और पर अपनी रैलीज के अंदर और डिरेक्टली सवाल पूछा अब पूछा गया न्यूज एकीन दौरा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं और प्रधान मंतरी ने बोला मीडिया का कामता इसको इस्टाइबलिच करना लेकिन जब कोई नहीं बोला दस दिन के बाद तो मुझे बोलना पड़ा इसमेशन क्यों देखिए सवाल यह है कि हम तो यह इस बात के लिए बहुत प्रसंसा कर रहे हैं कि कम से कम भारती एलेक्शन में मैनिफेस्टो जो है सेंटरल पॉइंट बन रहा है पहली बार यह तो मेरा बहुत लंबा प्रयास खुद ऐस एडिटर था यह वो मैं सफल नहीं हो पाया मेंसे मुसल्मानों को आरक्षन देना चाहती है इंडिया गड़बंदन की सरकार जबागी और आगामे और करनाटक की जो बात करें को अंग्रे सिकर क्या है यह वहाँ पर लेकिन कोट से स्ट्राइक डाउन हुआ तो मतलब टूस्टिक करन की तो प्रकास्टा हो गई है अमेज भाई मैं सबसे पहले तो न्यू जेटीन इंडिया को और आपकी पूरी टीम को बधाई दूगा कि कम से कम आप लोगों की दस साल की एक उपलब्दी है कि मानी परधानमंती जी ने आपके साथियों को इंटर्विव दे दिया हलाकि जब आपने कारिकम सुरूर किया मुझे लगा कि परधानमंती जी का इंटर्विव है तो मैंने कुछ सवाल लिखे थे मुझे लगा कि कोई नो कोई तो वरिष साथी आपका इन सवालों पर फो एक जवाब तो मांगेगा पर्धान मनतिश के क्को है यह पुलिटिकल ट्राप है जिसके अंदर पूरा इंडिया अलाइंस फसता हुआ दिख रहा है अब मैं देख रहा हूँ, मैंने कल का अगबार उठाया, मैंने कॉंग्रेस के नेताओं की, लेफ्ट के नेताओं की, समाजवादी पार्टी के नेताओं की बाते सुनी, जो वो भाष्णों में कहने हैं, उसके अंदर वो इसी पात को क्लारिफाय कर रहे हैं, कि हम अब इसी का बीजे पीक दे, और उस ट्रैप में के लपेटे में आप लोग आ गए, आप विवेक, और इसको बिल्कुल साफ़ साफ़ बोलता हूं, सतीश जी ने बिल्कुल टू दपॉइंट बोला, जब उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी खुशी की बात ती है, कि कम से कम एक दूसरे के मेनिफेस्टों के उपर एक डिसकेशन इस मुल्क के अंदर शुरू हुआ, यह सबसे बड़ी उपलब्दी है, और दूसरा, मैं भी आपके साथ प्लिटिकल अनलिसिस में या पे बैठा था, पहले चरण और दूसरे चरण के बाद आगे के जो प्रेडिक्शन आ रहे हैं, यह सदीज जी ने भी कहा था, कि जिस तरीके का टर्न आउट हुआ है, यह बहुत ही संगर्ष दिखा रहा है, रूलिंगर्ड बंदन के लिए, तो कहीं न कहीं उसको हम फ्रस्ट्रेशन कहें, या उसको एक चुनावी रैली का जुमला कहें, क्या कहें, ओनरेबल प्राइम म मिस्टर को भी आना पड़ा, कि मैं कुछ क्लारिफिकेशन दू, बिकॉज ही इसा नहीं है, कश्मीर से कन्या कुमारी आप देखें कि यह अंसेटल है, और इनका अलाइंस भी अंसेटल है, और इन्हों ने क्या किया है, हमारे मिलेनियल्स की लैंगुज में, फ्रेंशिप व आप समझी गए थे, फ्रेंशिप विद बेनिफिट्स वाला मॉडल है, कि दिल्ली में हमको फ्रेंशिप करना है, पंजाब में अलग-अलग लड़के गाली देकर बेनिफिट लेना है, दिल्ली में हमको फ्रेंशिप करना है विवेक जी के साथ, और केरल में विजयन जी को गालियां देकर benefit लेना है, यह friendship with benefits नहीं चलता, विवेक जी आपके target पे रहते हैं, नहीं, विवेक जी के target पे रहुल गांदी है, और रहुल गांदी के target, आपको पता है, हमने जब ही कुछ नहीं का ऐसा statement, MLA है लेफ्ट के अनवर साहब, उन्होंने रहुल गांदी के DNA पे ब आपके लिए तक हम लोगों की understanding शहदाद भाई की knowledge के लिए मैं बता देता हूं कि कोई trap हो नहीं रहा है, और ये बीजेपी खुद को trap कर रही है, जितना ज़्यादा आप Hindu versus Muslim को करेंगे, जितना ज़्यादा आप Muslim तुष्टी करन शब्द यूज़ करेंगे, हम चाहते हैं आप यूज़ करें, उतना ज़्यादा हमारे favor में जाएगा, क्योंकि हमारा narrative है कि आप सिरफ Hindu Muslim के अलावा कुछ कर नहीं सकते हैं, रह राइस करेंगे, उतना नुकसान BJP को होगा, जो विवेक की विल्कुल, नहीं, नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है, देखिए मैंने शुरू में ही काया कि यह चुनावी पैत्रवाजी है, तो पर्यास भारती जंता पार्टी का पूरा फोकस यह रहता है कि मेरे उपर कुछ पूराना चाहते हो, जो वेस्टन कंट्रीज में भी एक तरीका होता है तुनाव लडने का, तो स्वस्त राजनीती और स्वस्त डिमोक्रिस लिए को पात करिये ना भाई, अरिये मैनिफेस्टों में यह कहां से ही, अनवर, अनवर, सब लोग आ गए, अनवर मैनिफेस्टों और जब यह राम मंदिर में सूर्य तिलक हो रहा था, यह पाखंड है, राम मंदिर जो है, गुलामी की निशानी है, राम चलितमान स्वस्त पोड़न करूंगे, यह मैंने बोला, साजाद, यह मैं उनके तरफ से नहीं बोल सकता, उन्होंने बोला, तो हम जवाब दे, तो हम अरे मानेवर मुझ से क्यों पूछते हो, आमेटकर जी ने संविधान लिखकर चले गए, और उसको कौन बदल रहा है, मुस्लिमों को आरक्षन देकर, यह मैं तो यह सवाल मत पूछे, एक सेकेंड, सुरी आप प्रफप्लिसिटी पर पत आए, आप प्रफप्लिसिटी पर जिबर डाइवर्ट हो ए, बीजेपी भी खेमेवादी पसमाने चल्टी थी, लेकिन जब सेकंड ज़ोर हुई कौंग्रे, आवास के दब पर नहीं तरकों के दब, आप पर कॉंग्रेस तो इसकी पुरानी कहान नी है, जी जी, एक स्कुन, प्लीज सुन लीजे, पहली बार बीजेश का OBC प्रदानमंति जिसने टेनियोर पूरा किया, पूरे में शब्द, नोट कीजिए, वो है नरेंद्र मोधी, किसने बनाया, बीजेपी ने, पर बीजेपी कास्टिस पार्टी है, और ये कॉंग्रेस जिसने OBC का प्रदानमंतिर की बनाया, ये कॉंग्रेस वर्स सब्सक्राइब करने ने, बीजेपी बनाया, पूरा की थे, वो Warum कि ऑने, और ये कॉंग्रेस लोर पूरा कि झिसने प्र०ी की बनाया, इसन के प्रदानमंतिर की ने, मेरे मुस्लिमों को देने वार जा रहा हूं मैं संजीव जा है संजीव जा विद आल डू रिस्पेक्ट तू यू यह आपका मुद्धा नहीं है जो कॉंग्रस के घर में समय हो रहा है लेकिन क्या आपको लगता है कि आपकी वज़ा से यह हो रहा है मुझे लगता है कि यह लराई बहुत बड़ी है और लराई जो बहुत बड़ी हो छोटे छोटी चीजों को मुझे लगता है नजर अंदाज कर देना चाहिए तो मुझे लगता है ये इतना महत्पूर नहीं है बरी लराई क्या है बरी लराई ये है कि आज देश में एक तरह से तानाशाही है सभी आप जितनी भी संबिधाने की इकाई हैं उसको मिस्यूज कर रहे हैं जी हमारे साथ क्या हुआ हमने अपने केंपें सौंग लांज किया था इलेक्शन कमिशन कहता है कि ये केंपें सौंग नहीं चलने देंगे आपत्ती क्या है हम कहते हैं आवाद खिलाब दीचो सब को जेल में डाल दिया और बस उनको ही बाहर रहने दिया जो इनको माल दिया तो इतनी लालच में इतनी नभष्टा चार से मुहबत तो election commission कहता है कि करेंगे तो आप समझे हम पहले ही कह रहे थे कि election commission की अगर इस तरह से करेंगे कि दो व्यक्ति आपका रहेगा और एक पुजिशन का तो आपके हिसाब चलेगा वह और वहीं चल रहा है तो आज चाहें election commission हो चाहें बांकी जाच एजनसी जो सब को आपने अपने अंदर कर लिय है तो अब यह लड़ाई इस देश के जनतंत्र को शंविदाने की काई को बचाने की लड़ाई है और यह लड़ाई नरेंदर मोदी वससे जनता है मैं एक बात की आपको सुपकान देता हूं हमीशी कि 10 साल बार प्रधान मंत्री जी किसी को इंटर्व्यू दिये मौका आप शेदा शेदा 30 सेकंड 30-40 सेकंड दे दीजिए और बीच में हस्तक्षेप कोई ना करे समविधान बचाओ मानेवर अच्छा ठीक है खेरा जी की गिरफतारी पंजाब में होती है कॉंगर्स बोलती है आप से समविधान बचाओ केरला में सुधाकरन जी की गिरफतारी होते विजैन जी से बचाओ बंगाल में राष्टरपती शासन लाने की बाद अधीर अजन चौर्दी केते हैं वहाँ पर समविधान बचाओ बीच में नहीं सर मैंने आपके बीच में नहीं बोला और समविधान बचाओ तो सुप्रीम कोट जब इलेक्टोरल बॉंड पर चंडीगर पर फैसला दो तब तो सुप्रीम कोट ठीक है और सुप्रीम कोट अगर केज़िवाल को राहत ना दे हाई कोट केज़िवाल को भरस्टाचारी बोले तब तो समविधान खत्र में आ जाता है यह समविधान बचाओ नहीं अपना अपना अपने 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 वोट को इंटक्ट रखेंगे लेकिन कॉंग्रेस का उस तरह से वोट नहीं मतलब जैसे कहते हैं अपना उनका हाउस ओर्डर में नहीं है कल की मीटिंग के बाद भी नहीं हुआ ओके सतीज जी देखिये मैं मानता हूं कि सारी पार्टियों में इस्तितियां ऐसी ही रहती है यह कॉंग्रेस वालों से पूछिए तो ज्यादा बेतर है का कॉंग्रेस तो खेमेवाजी पे ही चलती रही है मैं यह कहना चाहरा हूं उनके मैं मैंने फेस्टो को मैं तो बहुत तारीफ करता हूं मैं आपको ओने से करता हूं मैं बोल रहा हूं करता हूं लेकिन उस चीज़ के लिए बाहक तो और और यह जो बाजपा भी एक समय भी डीफोर से चलती थी वो रहती है क्योंकि लेकिन क्या हालात हुई थी जीफोर के बाद बीजेपी की मैं वही कर रहा हुई तो अब बाद 2000 मतलब मुझे उमा भारती के सारजरिक तौर पर जो बोला था वो किसी से चुपा नहीं है अद्वानी जीए आपने आज के डेट में आपने कॉंग्रेस की सारी चीजे गिना दी यह भाजपा के बारे में भी गिनाई जा सकती है फिलकुल करनाटे करनाटे का की बिलकुल सही आपने का यूर्पा और और सुरेश की में पुछा था इसलिए बाजपा इतनी तगडी थी, कि भाजपा के 500 तुकडे नहीं हुए, कॉंग्रेस एटो लेकर जड हुई, जब कॉंग्रेस सक्ता में थी, तो केवल मेरा एक कहना है कि टाइम इस ओवर टाइम इस ओवर लेकिन ये मेगा मेगा हमारा जो एडिशन है ये जारी रहेगा लेकिन कल रागा